Hello friends, welcome back to my channel targetmns, Targeting MNS 2022। So important military exercise, एक और STATIC GK का टॉपिक। मैंने 24 STATIC GK के टॉपिक्स आपको कवर करा दिए है एंड इसका प्लेलिस्ट बना दिया है STATIC GK for MNS 2022 करके। जिन्होंने उस प्लेलिस्ट को अभी तक चेकआउट नहीं किया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है, आप उसे देखिएगा। एंड ये भी मैं उसमें ऐड कर दूंगी, तो ये हमारा ट्वेंटी फिफ्थ टॉपिक हो जाएगा, ठीक है। मैंने आपको बोला था कि सजेस्ट कीजिएगा कौन-कौन से स्टैटिक, अ, आपको टॉपिक्स करवाने हैं या पहले चाहिए तो, ठीक है। तो ये मुझे सजेस्ट किया था आज ही के वीडियो में, सुबह वाले वीडियो में, तो मैंने तुरंत बना दिया, ठीक है। स्टार्ट करते हैं आज के पहले मिलिट्री एक्सरसाइज से। पहला मिलिट्री एक्सरसाइज है युद्ध अभ्यास। ये previous year M, MNS का क्वेश्चन है। ये युद्ध अभ्यास एक्सरसाइज इंडिया एंड यूएसए के बीच में होती है, ठीक है। Yudh Abhyas is a exercise between India and USA. अभी जो 2021 में हुआ था युद्ध अभ्यास, वो सेवनटीन्थ एडिशन था बिटवीन इंडिया एंड यूएसए, ठीक है। सो युद्ध अभ्यास important between India and USA. दूसरा है Ajay warrior. Ajay warrior exercise between India and Russia, और we can say India and UK, United Kingdom के बीच में होता है। तीसरा है जिमेक्स 2021, जे से, अ, जापान और आई से इंडिया, ठीक है, और एम से मिलिट्री, ई एक्स से एक्सरसाइज। तो ये इसका पूरा फुल फॉर्म है, Japan Indo military exercise between India and Japan के बीच में होता है, ठीक है। उसके बाद फोर्थ देखते हैं AUSINDEX. Aus index, A O S, Aus से हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया, I N D से हो जाएगा इंडिया, ई एक्स से एक्सरसाइज। तो नाम से ही पता चल रहा है it is between India and Australia. AUSINDEX exercise is between India and Australia. Next Samudra Shakti, ये इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है। ऐसी एक्सरसाइज है जिनका नाम से पता ना चले कि, कि कौन से कंट्रीज़ के बीच में होती है, वो आप पूछी जाती हैं, ठीक है। जैसे मैंने आपको पहले बताया युद्ध अभ्यास, तो वो बिटवीन इंडिया एंड यूएसए था। दूसरा यहाँ पे देखिए समुद्र शक्ति, ये बिटवीन नेवीज़ के बीच में होता है। समुद्र नाम से ही पता चल रहा है कि नेवीज़ के बीच में होता है, बट कौन सी कंट्रीज़ है? India and Indonesia, between India and Indonesia. Sixth है Mitra Shakti twenty first edition. Twenty first edition तो 2021 में किया गया था, बट मित्र शक्ति आपको बस याद रखना है। This is between India and Sri Lanka, ठीक है। श्रीलंका एंड मित्र, श्री मित्र, तो ये एक जैसा लग रहा है श्री मित्र, तो वहीं से आप याद रखेंगे Mitra Shakti between India and Sri Lanka. Seventh is Surya Kiran. Surya Kiran is between India and Nepal. Very important exercise. These both exercise, Mitra Shakti and Surya Kiran, these are previous year MCQs and these are really very important. Eighth है अल नगा 3 या third, Al Naga third exercise. This is between India and Oman. Not as in your MNS previous year but important. Next ninth है bold Kurukshetra. Bold Kurukshetra between India and Singapore एक्सरसाइज है, ठीक है। ये एक्सरसाइज इंडिया और श्री, सिंगापुर के बीच में होती है, बोल्ड कुरुक्षेत्र। टेंथ है Ekuverin. Ekuverin I think last year MCQ में आपके पूछा गया था एमएनएस में, Ekuverin is between India and Maldives, ठीक है। Ekuverin is between India and Maldives. Next eleventh है Garud Shakti, very important exercise Garud Shakti and hand in hand very common. Garud Shakti होती है बिटवीन इंडिया एंड इंडोनेशिया। तो इंडिया एंड इंडोनेशिया में हमने अभी देखा था एक और एक्सरसाइज, कौन सी देखी थी हमने, समुद्र शक्ति। इंडिया एंड इंडोनेशिया में समुद्र शक्ति हो गई और गरुड़ शक्ति, तो शक्ति शक्ति वाली जो एक्सरसाइज है ये दोनों इंडिया एंड इंडोनेशिया के बीच में। ट्वेल्थ है hand in hand exercise between India and China. India and China के बीच में होती है hand in hand exercise. Next thirteenth exercise देखिए इंदिरा। इंदिरा एक्सरसाइज होती है बिटवीन इंडिया एंड रशिया। अच्छा ठीक है, दो एक्सरसाइज है, एक तो इंदिरा और एक इंद्रधनुष, ठीक है। तो इंदिरा तो मैंने आपको बता दिया between India and Russia. Indradhanush exercise India और कौन सी कंट्री के बीच में होती है ये आप मुझे कमेंट में बताएंगे, ओके। नहीं पता है तो गो एंड सर्च इट, फिर उसके बाद मेंशन कीजिएगा, अ, कमेंट में, आपको याद भी रहेगा कि हाँ मैंने सर्च किया था उसको, ठीक है। फोर्टीन तक Khanjar exercise. Khanjar exercise is between India and Kyrgyzstan, ठीक है। के के खंजर नाम भी थोड़ा अजीब सा है, डेंजरस है, एंड के से किर्गिस्तान नाम भी थोड़ा डेंजरस है। So this is between India and Kyrgyzstan Khanjar exercise. Fifteenth exercise very different and not as till now, okay, that is Lamit exercise. This is between India and Seychelles, ठीक है। इंडिया एंड सेशल्स के बीच में होता है लेमिट एक्सरसाइज। नेक्स्ट चलते हैं sixteenth number, that is Maitri exercise. Maitri exercise is between India and Thailand. Maitri exercise is between India and Thailand. Seventeenth important है, that is nomadic elephant exercise. ये है इंडिया एंड मंगोलिया के बीच में। Nomadic elephant exercise is between India and Mongolia. Eighteenth ये भी आज तक पूछा नहीं गया है, दैट इज प्रबल दोस्तक। प्रबल दोस्तक ये इंडिया एंड कजाकिस्तान के बीच में ये एक्सरसाइज है, प्रबल दोस्तक। नेक्स्ट संप्रीति एक्सरसाइज, ये प्रीवियस ईयर का है संप्रीति एक्सरसाइज, ये इंडिया एंड बांग्लादेश के बीच में होता है, इंडिया एंड बांग्लादेश के बीच में। अगर इंटरनेशनल बाउंड्री की बात करें इंडिया एंड बांग्लादेश के बीच में तो क्या होगा, तीन बीघा कॉरिडोर, ठीक है। Twentieth not asked till yet and Shatrujeet ये भी अभी तक नहीं पूछा गया है। इमरलैंड इमरेंट मर्क्यूरी जो है ये बिटवीन इंडिया एंड यूके के बीच में होता है, और इंडिया और यूएसए के बीच में शत्रुजीत। एक और मैंने आपको इंडिया एंड यूएसए के बीच में बताया था कौन सा युद्ध अभ्यास पहले वाला, ठीक है, और इंडिया और यूके के बीच में इमरेंट मर्क्यूरी।
आगे चलते हैं, ट्वेंटी सेकेंड है डेजर्ट स्ट्राइक, ये बिटवीन इंडिया एंड उज़्बेकिस्तान होता है, ये इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है इंडिया एंड उज़्बेकिस्तान के बीच में डेजर्ट स्ट्राइक। ट्वेंटी थर्ड है हिमालयन वॉरियर, ये भी इंडिया एंड यूके के बीच में होता है। हिमालयन वॉरियर, इमरल्ड मर्क्यूरी, ये दोनों जो हैं बिटवीन इंडिया एंड यूके के एक्सरसाइज है, ठीक है। तो इसमें मैंने आपको बताया कौन से इंपॉर्टेंट है कौन से नहीं। टोटल मैंने twenty plus twenty three exercise cover कराई हैं, इसके बाहर नहीं आता है, ठीक है। एक्सरसाइज में बस इतना ही आता है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching. Please like, comment to the video. Comment कीजिएगा कि इंद्रधनुष एक्सरसाइज कौन से दो कंट्रीज़ के बीच में होती है। Share to the friends who are preparing for MNS 2022. And if you are new to this channel, also subscribe to my channel below for such an amazing videos. Once again, thank you so much. Keepsupporting.